Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स करेंगे, जिसमें हम जीपी सीरीज़ का पढ़ेंगे, जनरल टर्म्स और उसके कुछ एग्जांपल्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ जनरल टर्म्स लिख रही हूँ, जिससे हमारा जीपी सीरीज़ का फॉर्मूला बनता है। तो जैसे फर्स्ट टर्म अगर हम बोलें तो first term is A, R is common ratio. अगर हम ए आर की फॉर्म में लिखेंगे तो वो ए आर की पावर वन माइनस वन हो सकता है, जैसे कि one minus one zero, R की पावर ज़ीरो is called one. तो T one is A and T two is, अगर हम सिमिलरली करें तो ए आर की power two minus one that is A R. T three is A R की पावर थ्री माइनस वन और we can say A R square and so on. अगर हम एनथ टर्म निकालते हैं तो एनथ टर्म बनेगी ए आर की पावर एन माइनस वन, जैसे हम पिछली टर्म्स में भी देख सकते हैं। टी थ्री है तो थ्री माइनस वन, फोर है तो फोर माइनस वन होगा, ऐसे ही एंड सो ऑन। अगर एनथ है तो एन माइनस वन हो जाएगा। This is nth term of GP. तो चलिए इसके बाद आगे आते हैं एग्जाम्पल्स पे। कोई एग्जाम्पल हम करके देखते हैं, फिर इसका यूज़ भी आपको पता लगेगा। तो हमने ये एग्ज़ाम्पल लिया है बुक का फर्स्ट एग्ज़ाम्पल। इसमें जो सीरीज़ दी हुई है जीपी सीरीज़ है, that is one comma minus one by two comma one by four then minus one by by eight and so on. तो इसमें हमें फाइंड करनी है सिक्स्थ टर्म। तो टी सिक्स फाइंड आउट करना है, तो फॉर्मूला होगा T six is equal to A R की power six minus one that is A R की पावर फाइव। तो यहाँ से हमने ए की वैल्यू लिख ली, जो फर्स्ट टर्म होती है वो ए होती है that is one. Are होता है कॉमन रेशियो जो सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को डिवाइड करके बनता है। तो कोई सी भी हम नेक्स्ट टर्म से उससे प्रीवियस टर्म को डिवाइड करते हैं तो सेम आना चाहिए कॉमन रेशियो। तो हमने वो यहाँ पर चेक भी कर लिया और अब हम फॉर्मूला लिखेंगे और फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करेंगे।
ए की वैल्यू वन और आर की value minus one by two put की, उसकी पावर फाइव है। अब हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। जो फाइनल आंसर आएगा वो हमारी सिक्स्थ टर्म होगी जीपी की। तो ये टर्म आई है minus one by thirty two. Power odd है इसलिए माइनस का माइनस एज it is रह गया। अगर इवन पावर होती तो माइनस माइनस प्लस हो जाता। तो T six is minus one by thirty two. अब अगले एग्जाम्पल की तरफ चलते हैं। सेकंड एग्जाम्पल तो सिमिलर है, मैं एग्जाम्पल नंबर थ्री करती हूँ। इसमें भी एक सीरीज़ दी हुई है, बताया है कि वो सीरीज़ एक जीपी सीरीज़ है और उसकी एनथ टर्म भी गिवन है और उसमें हमें एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। जब गिवन होता है कि find which term is this, कोई भी टर्म दी हो तो हमें टर्म मतलब एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो हमें यही करना है इस क्वेश्चन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें फर्स्ट टर्म भी पता है ए वन बाई थ्री और यहाँ पर हम आर निकालेंगे वो भी हमारा वन बाई थ्री आएगा। तो हमें फॉर्मूला भी पता है T N is equal to A R की पावर एन माइनस वन। वहाँ पर हम ए आर और टी एन की वैल्यू पुट करेंगे और हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। मैंने अलग से हाईलाइट कर दी हैं और वैल्यूज़ पुट करेंगे और सॉल्व करेंगे, फिर हमें फाइनल आंसर मिल जाएगा। एनथ टर्म हमारी टी एन की वैल्यू है one upon one nine six eight three. तो एन की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। अब हम सारी वैल्यूज़ को मैंने T N is equal to A R की पावर एन माइनस वन में पुट किया, कैलकुलेट किया, उसके बाद हमें आंसर मिल गया N is equal to nine. जब बेस सेम होते हैं तो पावर भी इक्वल हो जाती हैं। इसी तरह से आप नेक्स्ट एग्जांपल्स भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने एग्जांपल नंबर सेवन का डेमो भी दिया हुआ है किस तरह से करना है। अगर इसका सॉल्यूशन आप देखना चाहते हैं तो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसको एक्सप्लेन कर दूँगी। आप इसी तरह से ट्राई कर सकते हैं सारे एग्जाम्पल्स।
जहाँ कोई प्रॉब्लम हो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको जनरल टर्म्स बताई जीपी की और उसके साथ ही एक दो एग्ज़ाम्पल करके बताए हैं। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये हमारा एग्ज़ाम्पल नंबर सेवन है बुक का। तो आप ट्राई कीजिए, अगर कोई सोल्यूशन में प्रॉब्लम है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वाले एग्ज़ाम्पल्स के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में इतना ही। Please like, share and subscribe the channel. Thank you.